Welcome viewers, engineer Raheel KGCC construction and technical institute की तरफ से आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता है। आज का जो हमारा लेक्चर है वो जितने भी हमारे न्यू कमर Civil Engineer हैं, चाहे वो Site Supervisor बनना चाहते हैं, चाहे वो Quantity Surveyor बनना चाहते हैं या siteengineer बनना चाहते हैं, तो जो बेसिक चीज़ें हैं कैलकुलेशन की, मसलन कि आपने ड्राइंग अगर स्टडी करनी है तो आपको उसके ऊपर एफ पी एस सिस्टम को भी समझना चाहिए और एम के एस सिस्टम को समझना चाहिए। एफ पी एस सिस्टम है कि Fit Pound System और एम के एस सिस्टम क्या है मीटर किलोग्राम सिस्टम। आज जो हम स्टडी कर रहे हैं ये Fit Pound System है। मसलन अगर आप साइट पे जाएंगे तो आपको जो पैमाइश है, मसलन कि अगर हमारा how many inches in one feet, हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, आप रोड नंबर वन में देख सकते हैं, तो इसका आंसर है कि ट्वेल्व Inches, मसलन कि एक फुट में ट्वेल्व इंच होते हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है जो कि हमने क्वेश्चन नंबर टू के नाम से देखा होगा, आपको इस अगर मैं कॉलम में इसके ऊपर मैं क्लिक करके दिखाऊं, क्वेश्चन नंबर टू है how many सूतर, मसलन एक इंच में कितने सूतर हैं। तो व्यूअर्स हमारे एक इंच में आठ सूतर होते हैं। अब आगे हम चलते हैं कि एक इंच की वैल्यू एक फीट में कितनी है। मसलन कि आपने जब अपनी मेजरमेंट शीट करनी है, ड्राइंग बनानी है, कैलकुलेशन करनी है, तो आपने एक यूनिट रखना है, जहाँ आपने Inches में काम करना है या फिर आपने फुट में काम करना है, जिसमें आपकी बिलिंग होगी, आपकी मेजरमेंट शीट्स होंगी, सारे काम जो भी होंगे। तो हमारा वन इंच क्वेश्चन नंबर थ्री है value of one inch in one feet. तो हम ऐसा करेंगे, आपने इस साइड पे देखा होगा कि Inches को डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करना है, तो हमारे पास जवाब आएगा पॉइंट ज़ीरो एट। इस तरह हमारे पास अगर हम दो इंच की वैल्यू देखेंगे तो हमारे पास जवाब आना चाहिए मसलन two inch divided by twelve inch, तो हमारे पास जो आंसर है वो पॉइंट वन सेवन है। इसी तरह अगर हम तीन इंच की वैल्यू फुट में देखना चाहें तो three inch divided by twelve inch हमारे पास जवाब आता है पॉइंट टू फाइव। इस तरह जो चार इंच है, हमारा क्वेश्चन सिक्स है, चार इंच की वैल्यू फिट में कितनी होती है, तो चार इंच डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, तो हमारे पास आंसर आता है पॉइंट थ्री थ्री। इसी तरह आप देख सकते हैं कि फाइव Inches को अगर डिवाइड बाई ट्वेल्व करें तो हमारे पास जवाब आता है पॉइंट फोर टू। इस तरह अगर आप क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे हमारा, तो उसमें है six inches is equal to one feet, तो वो आ जाता है पॉइंट फाइव, मसलन सिक्स इंच डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। सात इंच की वैल्यू अगर हम फुट में देखें तो वो है, आप देख सकते हैं कि पॉइंट फाइव एट। मैं आपको ये मूव करके दिखा सकता हूँ क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो आप सात इंच डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करें तो जवाब आता है पॉइंट फाइव एट। इस तरह एट इंच की अगर वैल्यू देखनी है फुट में तो एट इंच डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा point six seven. Nine inch की अगर वैल्यू देखनी है तो हमारे पास जवाब होना चाहिए पॉइंट सेवन फाइव। इस तरह दस इंच की वैल्यू अगर देखनी है तो ten divided by twelve is equal to point eight three. इस तरह अगर आपने अलेवन इंच की वैल्यू देखनी है फिट में कि eleven inch is equal to one feet, अगर फिट में उसकी वैल्यू देखनी है तो आपके पास जवाब आएगा eleven inch divided by twelve is equal to point nine two. अगर इसके ऊपर मैं कर्सर को दबाऊँ तो आप देख सकते हैं कि is equal to eleven divide by twelve. मैं ये वैल्यू निकालना आपको हार्ड कॉपी की सूरत में जब किसी पेज के ऊपर भी तो आ सकता था। मसलन जो हमारा चैनल का मेन मकसद है कि हम इसके साथ साथ आपको एक्सेल के ऊपर भी ट्रेनिंग सिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि अलेवन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व किया तो हमारे पास जवाब आया पॉइंट नाइन टू। इस तरह twelve inches is equal to twelve, twelve inches को अगर देखें तो वो फुट में जो वैल्यू है ट्वेल्व डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करेंगे तो वन फिट का जवाब आएगा। तो अगर आप अपनी कैलकुलेशन और साइड के ऊपर ग्रिप को मजबूत करना चाहते हैं तो ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। जैसे मैं अभी आपको वन टू वन बताता हूँ, मसलन कि one inch is equal to point zero eight feet, two inch is equal to point seventeen, three inch is equal to point two five, four inches is equal to point three three feet, five inch is equal to point four two. इसी तरह five six inch is equal to point five, seven inch is equal to point five eight, eight inch is equal to point six seven, nine inch is equal to point seven five, ten inch is equal to point eight three, eleven inch is equal to point nine two और twelve inch is equal to one feet. मसलन के आपको ये चीज़ें अपने फिंगर टिप पे आपको कैलकुलेट होनी चाहिए। जितनी आपकी ये फिंगर टिप पे आपको चीज़ें याद होंगी तो आप इस तरह है कि आपकी कैलकुलेशन, आपकी साइड के ऊपर ग्रिप, आपकी मटेरियल की कैलकुलेशन करनी है, आपने इमेज में शीट बनानी है, ड्राइंग स्टडी करनी है, बीबीएस बनाना है और जो भी आपका पैमाइश रिलेटेड काम है तो आप मसलन अभी आपने अगर सब कंट्रैक्टर या पेटी कंट्रैक्टर के बिल बनाने हैं एज ए Site Supervisor तो उसमें भी आपको ये बड़ा हेल्पफुल होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये हमारी काफ़ी पसंद आएगी। हम नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होगा उसमें हम इसकी जैसे मसलन कि हमारे पास तीन डायमेंशंस होती हैं, उससे कौन कौन से आइटम हमारे रनिंग फुट में आते हैं बिल्डिंग के अंदर, कौन कौन से आइटम हमारे स्क्वायर फिट में आते हैं और कौन से आइटम जो हैं वो सीएफटी में आते हैं, इसके ऊपर हम लेक्चर बनाएंगे। तब तक इंजीनियर रेल को इजाज़त दें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।